क्लास्टू, एवियस, चैप्टर नमर नाइन, लिविंग थिंग्स और नन लिविंग थिंग्स, ठीक है, चलिए हम इसका एक्सरसाइज करते हैं, सम्थिंग तू दू, यह है, फिलिन दी ब्लैंग्स, फॉस्ट है, डास्ट थिंग्स, कैन मूग अन दियर ओन, लिविंग्स ठीक है, यहां थिंग्स करते हैं, सेकेंड है, लिविंग थिंग्स, यहां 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 थिंग can not grow. Non-living things grow नहीं करता, बढ़ता नहीं है. B है, observe things around you and write five living and five non-living things in the column give glow. यहाँ पर आपको 5 living things और 5 non-living things के नाम लिखना है. चलिए, हम मैं करवा देती हूँ, living things हो गया, man, tree, jog, cow, or cat. Next हो जाएगा, non-living things में हो जाएगा, sun, hill, chair, log, और twire. ठीक है, इस तरह हम यहाँ पर फिल कर लें. Next देखे, C है, all living things grow, तो number these pictures in the correct order. यहाँ पर जो है, हमको correct order में number लिखना है. कैसे कैसे वो start होता है. तो इसमें क्या होगा? फर्स्ट में होगा यह, यहाँ पर छोटा सा बीज है, फिर यह थोड़ा सा बढ़ा होगा. यहाँ हो गया second और यह बढ़ा हो गया, पौदे बनने के लिए तो यह हो ग फर्स्ट हो जाएगा, यह अंडे में से निकल दा है चूजा, यह second हो जाएगा और यह पूरा चूजा निकल गया, तो यह third हो जाएगा. यह छोटा बीज है, यह फर्स्ट होगा, उससे बढ़ा second और यह third. ठीक है? इस तरह से हम इसको कर लेंगे. नमबर डी है, लुक केरफूल अट पिक्चर गी विलो और कम्प्लीट द संटेंस उजिंग द देम, लिविंग अन नन लिविंग थेंग्स. यहाँ पे आपको यह पिक्चर को गौर से देख रहा है कि इसमें कौन से चीज लिविंग है और कौन से नन लिविंग थेंग्स ह हो सकते हैं, कौन-कौन से नन लिविंग थेंग्स होते हैं, जो लिविंग थेंग्स होते हैं, वो बढ़ते हैं, वो चल सकते हैं, वो सास ले सकते हैं, जिसा उसके फीचर होते हैं, नन लिविंग थेंग्स ना आगे पढ़ सकते हैं, आपको सास ले सकते हैं, वो जहां रहत उसको अगर एक दूसरे से दूसरे जगा पे लाना होगा तो हमको सहारा की जरुवत हो चुपी है वो अपने से ना ग्रो कर सकते हैं ना ब्रीज कर सकते हैं ठीक है अब हम यहाँ पर फिल करते हैं ठीक है नबर थर्ड है दसन इस एड़ा है यहाँ नन लिविग कि फॉर्थ है इल इस एड़ा है वह नन लिविग फिर्फ बटरफ्लाई इस एड़ा इस तरह हम यहाँ पर तरह कर डएंगे अब तो चलिये हां, यहां पे कुछ important question कर लेते हैं First है name 5 living things, पाच living things के ना बताना है Answer होगा man, tree, girl, cow और boy Next, two name 5 living things, answer bin, box, bat, sun and coffee Third है write 5 feature of living things, पाच feature बताना है Answer में first होगा living things can move, second होगा living things can grow and change Number third होगा living things need food to leave Number fourth होगा living things need air to breathe And fifth होगा living things die, living things मरता भी है चाके ना लेकिन ननल में things मरता नहीं है Fourth, write 5 feature of non-living things अब non-living things के 5 feature बताईए Answer होगा first इसका non-living things cannot move, second होगा non-living things cannot grow and change, number third होगा non-living things do not need food to leave, fourth होगा non-living things do not need air to breathe and fifth होगा non-living things do not die, ठीके इस तरह से हां complete कर लेंगे और इसी के सा chapter number 9 Living things, non-living things समाथ होता है Thank you